हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम साइंस की पेपर पैटर्न को जानेंगे कि हमारे gujarat board ने जो हमें एक पेपर पैटर्न दिया, हमें जो थाली परोस कर दी है, हम उसे जानेंगे कि हमें क्या क्या दिया गया है, क्या क्या हमें खाना है उस थाली में से। आप देखो gujarat board ने हमें एक परफेक्ट पैटर्न बना के दे दी, भाई यहाँ यहाँ से आपका ये चीजें आएगी, हमको पता है क्या क्या आने वाली है। तो अब हम अब हम स्मार्टली वर्क करके समझ सकते हैं कि अच्छा मुझे ये पढ़ना है, कुछ मुझे ये नहीं पढ़ना है। एक बच्चा अगर इस वीडियो को देख के स्मार्टली अपने दिमाग को चलाना सीखता है ना, तो आराम से वो चैप्टर्स देख सकता है कि अच्छा ये चैप्टर मेरे लिए हार्ड है तो मैं इन्हें हटा देता हूँ, पर इसकी जगह पे जो दूसरे चैप्टर्स है ना ये मेरे लिए ईजी है तो मैं इनको पढ़ लेता हूँ, इनको मैं पढ़ लेता हूँ। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से वो चीजें करनी है, हम जानेंगे आगे की वीडियो में कि किस तरीके हम करेंगे, किस तरीके से हम करेंगे। शुरुआत करें, अगर देखो, अगर आप ये चीज को फॉलो करते हो ना, इन चीजों को फॉलो करते हो ना, तो आपके आराम से board एग्जाम में अस्सी में से अस्सी आने से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि वो बोर्ड वाले हमको इतना इजी करके दे रहे हैं बोर्ड। आप समझो, अगर किसी बच्चे ने ये चीज देख ली ना, किसी बच्चे ने ये चीज देख ली ना, आराम से आराम से वो पूरा का पूरा पेपर क्रैक कर सकता है, आराम से पूरा का पूरा पेपर क्रैक कर सकता है, उससे कोई टेंशन लेनी पड़ेगी। क्यों? मेरे को पता है हाँ समय बहुत कम बचा है, समय बहुत कम बचा है, बट बट समय बचा है और इस समय को स्मार्टली हमें यूज करना है। इस कम समय के अंदर हमें इतनी मेहनत करनी है, इतना स्मार्टली वर्क करना है, हार्ड वर्क स्मार्ट वर्क को मिला के इस तरीके से काम करना है ना कि आगे के आगे इस अगर इन चीजों से इतना स्मार्टली वर्क करेंगे ना कि हमारे पूरे नंबर लाने से कोई रोक नहीं सकता, पूरे नंबर लाने से कोई रोक नहीं सकता। शुरुआत करते हैं साइंस के पेपर पैटर्न के साथ। अगर देखें तो सेक्शन ए के अंदर क्या क्या आएगा भाई, चौबीस मार्क्स का सेक्शन ए है हमारा, ऑब्जेक्टिव्स होंगे सारे के सारे, छह मार्क के हमारे एमसीक्यू है, छह मार्क के फिल इन the blanks है, चार मार्क के ट्रू और फॉल्स है, चार मार्क के वन मार्क्स क्वेश्चन है, चार मार्क की मैचिंग है, ठीक है। इस तरीके से चौबीस मार्क्स का हमारा सेक्शन ए चलेगा। अब अगर सेक्शन बी की तरफ बढ़े, अब सेक्शन बी में आप देखो जादू जो दिख रहा है ना आपको, ये ये जादू है। आप देखो सेक्शन बी के अंदर हमको बोर्ड वालों ने पहले से ही बता दिया कि आपका पहला क्वेश्चन होगा ना वो चैप्टर वन से आएगा, आपका जो दूसरा क्वेश्चन होगा ना वो चैप्टर थ्री से आएगा, आपका जो तीसरा क्वेश्चन होगा ना वो आएगा चैप्टर फाइव से। समझ सकते हो किस तरीके से वो बोर्ड वाले ने हमें बता दिया है कि यार आपका यहाँ यहाँ से ये ये चीजें आएगी, तो हमें क्या करना है, स्मार्टली वर्क करना है कि यार ये चैप्टर मेरे लिए हार्ड है, इसको मैं हटा देता हूँ, बाकी मैं आपको बताऊंगा कौन सा हटाना है। ये मैं एक जनरल पर्सपेक्टिव से बताना कौन सा हम सबको हार्ड लगता है, और आप अपने हिसाब से भी इसको बना सकते हो। आप देखो सेक्शन बी आता है हमारा अठारह मार्क का, जिसमें हमारे टू मार्क्स वाले क्वेश्चन आते हैं, उसमें से तेरह क्वेश्चन है। ये ट्वेंटी फाइव टू थर्टी सेवन तेरह क्वेश्चन में से हमें सिर्फ और सिर्फ नाइन अटेम्प्ट करने, सिर्फ और सिर्फ नाइन अटेम्प्ट करने। अब आप समझ सकते हो कि तेरह में से सिर्फ नौ अटेम्प्ट करने, कि आपको ऑलरेडी आप चार क्वेश्चंस को आप स्किप कर सकते हो, चार क्वेश्चंस को आप स्किप कर सकते हो। तो आप समझो कि यहाँ पे ही आपके तेरह क्वेश्चन हम आपके आके दिए गए हैं, पहले से ही दे दिए गए भाई, ये ये चैप्टर से आएंगे तेरह क्वेश्चन, तो कौन सा चैप्टर आपको हार्ड लगता है आप देख लो और उस चैप्टर में से उस क्वेश्चन को हटा दें, चैप्टर को आप नहीं पढ़ो। अब आप देखो सेवन चैप्टर है ना, हर बच्चे का दिमाग खाता है, हर बच्चे का दिमाग खाता है। हेरिडिटी वाला नहीं, उसके पहले वाला कौन सा, how do organisms reproduce, वो चैप्टर सबका दिमाग खाता है यार, बहुत हार्ड है, बहुत नहीं अच्छा लगता है, मुझे भी पढ़ना नहीं अच्छा लगता, आपको भी नहीं अच्छा लगता है। तो मैं एक काम करता हूँ, उस चैप्टर को हटा देता हूँ, उस चैप्टर को हटा देता हूँ। हमें चार हटाने हैं ना, हमें तेरह में से चार हटाने, हमें नौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने। आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि आपको कौन से अटेम्प्ट करने और कौन से नहीं अटेम्प्ट करने, क्योंकि हमको पक्का 99 या 100% पता है कि यहीं से पेपर आएगा, यहीं से पेपर आएगा। gujarat board ने खुद ये दिया, आप जाके देख सकते हो। आप देखो तो हर साल अगर हम देखें तो यहाँ पे, यहाँ पे ये आप देखो तो क्वेश्चन नंबर थ्री, हम चैप्टर नंबर सेवन है, चैप्टर नंबर सेवन को मैंने निकाल दिया। भाई मेरे लिए हार्ड लगता है चैप्टर नंबर सेवन, उसको मैं निकाल देता हूँ। चैप्टर नंबर सेवन का वेटेज कितना है, दस मार्क का वेटेज है, विथ ऑप्शन दस मार्क का वेटेज है, विदाउट ऑप्शन छह मार्क का, विदाउट विथ ऑप्शन का कॉलम है, विदाउट ऑप्शन का कॉलम है। अब देखो दस मार्क का है इसका, दस मार्क का है, उसमें समझो ये दो दो मार्क के चार क्वेश्चन आए, ये चार क्वेश्चन है, यहाँ पे तीन तीन मार्क के दो क्वेश्चन है, ठीक है, हो गए दस मार्क। अब आप देखो जो सेवन चैप्टर है, ये सेवन चैप्टर है, सेवन चैप्टर में हम अगर देखें तो सेवन चैप्टर में ये जो दो क्वेश्चन है हमको नहीं अच्छे लग रहे। भाई मेरे को सेवन चैप्टर हार्ड लगता है पढ़ने, मेरे को नहीं पढ़ना है, मत पढ़, मत पढ़ भाई, मत पढ़, सेवन चैप्टर पढ़ी मत। सेवन चैप्टर अगर तू नहीं पढ़ेगा तो तेरे कितने हो जाएंगे, सेवन चैप्टर अगर तू नहीं पढ़ेगा तो तेरा सेवन अगर निकल गया तो भी हमको और दो निकाल सकते हैं, हम और दो निकाल सकते हैं, और दो क्वेश्चन निकाल सकते हैं। बट अगर हम देखें तो सेक्शन बी में अगर हमने एक चैप्टर हटा दिया तो भी आपका काम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हो जा रहा है, आपका काम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हो जा रहा है। समझो आपका एक चैप्टर यहाँ पे कट गया, एक चैप्टर यहाँ पे कट गया। वैसे ही अगर बात करें सेक्शन सी के अंदर जो कि सेवन चैप्टर्स है, इसके अंदर भी अब बोलो सेक्शन सी में तो आ रहा है सेवन चैप्टर, सर इससे कैसे लड़ाई करूं, यहां पर कैसे ऑप्शन निकालूं, यार तू यहां से भी मत पढ़, यहां से भी मत पढ़, मत पढ़ यहां से भी। अगर तुझे पता है कि दूसरे दूसरे चैप्टर जो है, जैसे कि हमारा इलेवन चैप्टर है, नाइन चैप्टर है, ये सारे इजी इजी चैप्टर है, ये तो आपसे हो सकते हैं। चैप्टर नंबर सिक्स है, अगर ये हार्ड लगता है तो इसको भी निकाल दे, ये हार्ड लगता है तो इसको भी निकाल दे, इसको भी निकाल दे। चैप्टर सिक्स कौन सा है यार, सबका दिमाग खाने वाला चैप्टर है यार ये तो, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन दिमाग ही खराब कर देता है हमारा। यार मेरे को नहीं पढ़ना है ब्रेन के बारे में, क्यों जानू मैं ब्रेन के बारे में, ठीक है, नहीं पढ़ना है मुझे। अगर नहीं पढ़ना है, नहीं अच्छा लग रहा है किसी बच्चे को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन बॉडी में क्या चल रहा है, मुझे बहुत हार्ड लग रहा है, यार मत पढ़, मत पढ़, इसको भी हटा दे। अगर हम इन चैप्टर्स को हटा देते हो तो भी आपको नाइन में से ओनली सिक्स अटेम्प्ट करने हैं, नाइन में से ओनली सिक्स अटेम्प्ट करने हैं, सिक्स अटेम्प्ट करने यानी तीन क्वेश्चन आप आराम से हटा सकते हो। दो क्वेश्चन तो आपके सेवन चैप्टर आपको नहीं अच्छा लग रहा है, मत पढ़ो। अगर किसी को और कोई चैप्टर हार्ड लग रहा है, किसी को नाइन चैप्टर हार्ड लग रहा है, किसी को ये रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन वाला जो चैप्टर है नाइन चैप्टर वो हार्ड लग रहा है, तो आप वो कर लो। और अगर ये ये हार्ड लग रहा है तो आप इसको हटा दो और इसको कर लो, इसको हटा दो और इसको कर लो। तो आप इस तरीके से ना पूरे के पूरे पेपर पैटर्न को देख सकते हो कि भाई मुझे किस तरीके से पढ़ना है। अब बच्चा है वो बोलेगा यार सर मेरे को है ना हेरिडिटी का चैप्टर है ना, उसमें जीन्स वीन्स के बारे में ज्यादा दिमाग चलता नहीं है। मैं बोलता हूँ ठीक है यार, तेरा अगर दिमाग नहीं चलता है तो इसमें से आई क्या रहा है, इसमें आई रहे सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स है, भाई चैप्टर 8 में से आ ही रहे आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो आप इन ऑब्जेक्टिव्स को ही पढ़ो ना, सिर्फ इसके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ो, क्वेश्चन आंसर्स तो पूरे में आ ही नहीं रहे कहीं पे चैप्टर 8 के। आप देख लो कहीं पे दिख रहा है चैप्टर 8? नहीं, नहीं दिख रहा। तो इस तरीके से उसके अगर आने नहीं वाले तो आप उसको पढ़ो ही मत, उसको सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स करके जाओ, उसके डाइजेस्ट के पीछे सारे ऑब्जेक्टिव्स कर लो, टेक्स्ट बुक के ऑब्जेक्टिव्स कर लो, 1 मार्क वाले क्वेश्चंस कर लो जो छोटे मोटे आते हैं वो कर लो इसके। तो समझो आपको इसके, इसके तो खाली 1 मार्क वाले क्वेश्चन करने, तो मैं इसको रखता हूँ क्या, चलो ठीक है इसके 1 मार्क वाले क्वेश्चन करने मुझे। चैप्टर 7 को तो हमने हटा दिया, चैप्टर 6 को भी हमने हटा दिया, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन को हमने बोला चल यार मुझे नहीं पढ़ना चैप्टर 6, चैप्टर 6 हमने नहीं पढ़ा। ये 6 मार्क का आता है, उसमें से 3 मार्क का तो यहीं पे आ रहा है आपका, 3 मार्क का यहीं पे आ रहा है, 3 मार्क का आपके ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, 3 मार्क के आपके ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, 3 मार्क के आपके ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, उसमें से आपने समझो ऑब्जेक्टिव्स करके जाओ, डाइजेस्ट के पीछे से ऑब्जेक्टिव्स कर जाओ। किसी भी चैप्टर के ऑब्जेक्टिव्स इजी होते हैं करना, ऑब्जेक्टिव्स इजी होते हैं करना, तो एक काम करो भाई आप ऑब्जेक्टिव्स करके जाओ, भाई आप ऑब्जेक्टिव्स करके जाओ, ऑब्जेक्टिव्स को करके जा-, करके जाओगे ना तो ऑब्जेक्टिव्स करने के बाद क्या होगा भाई, अगर आप क्वेश्चन आंसर नहीं भी करते हो तो ऑब्जेक्टिव एटलीस्ट आप निकाल लोगे तो आपके इसमें फुल मार्क्स आ जाएंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव्स इजी होते हैं। अब इसके बाद देखिए अगर सेक्शन डी के अंदर, यहाँ तो हमने सेक्शन सी को एकदम बढ़िया तरीके से फाड़ के निकाल दिया, सेक्शन बी में से भी अगर सेक्शन बी, अगर सेक्शन बी में भी समझो ऐसा कोई चैप्टर है जो आपको हार्ड लग रहा है, मेरे को लग रहा है कि यार मेरे से फर्स्ट चैप्टर से थर्ड चैप्टर नहीं हो रहा है, फर्स्ट या थर्ड चैप्टर नहीं हो रहा, तो आप देखो कहीं और आ रहे हैं वो भाई फर्स्ट चैप्टर वो सिर्फ यहाँ पर आ रहा है और ऑब्जेक्टिव्स में आएगा भाई 5 मार्क का है, 2 मार्क का ये, 3 मार्क का ये। अगर तुझे हार्ड लग रहा है फर्स्ट चैप्टर तो फर्स्ट चैप्टर का सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ ले, फर्स्ट चैप्टर के सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ ले। बट अगर हो सकता है फर्स्ट चैप्टर इजी है, आप कर सकते हो उस चैप्टर को, तो आप इसे पढ़ लो। मैं मानता हूं सेकंड चैप्टर जो है ना एसिड बेसिस दिमाग खा जाता है, दिमाग खा जाता है ये एसिड बेस एंड सॉल्ट है ना, बहुत हार्ड लगता है बच्चों को, इक्वेशन इक्वेशन समझ ही नहीं आती, पल्ले ही नहीं पड़ती है भाई, मेरे भी नहीं पड़ती थी 10th में, बट करना पड़ता है, बट करना पड़ता है। पर अगर कोई बच्चा बोले यार सर एसिड बेस चैप्टर अगर मैं नहीं पढ़ू तो चल जाएगा, या उसको निकाल दिया जाए, भगवान करे तेरी इच्छा पूरी हुई, मत पढ़, तेरी इच्छा पूरी हुई मत पढ़ यार, इसको मत पढ़, इसको मत पढ़, निकाल दे। हमें कितने भाई 8 में से सिर्फ 5 अटेम्प्ट करने हैं, 8 में से सिर्फ 5 अटेम्प्ट करने हैं भाई। एसिड बेस वाले को तू हटा दे, मत पढ़, एसिड बेस वाले को तू हटा दे, मत पढ़। उसके बाद देखो तूने इसको हटा दिया, तुमने इसको हटा दिया, कितने भाई इसमें 10 मार्क का आ रहा है, 10 मार्क में से 8 मार्क का तो यहीं पे आ रहा है। इसके ऑब्जेक्टिव्स तुम करके जाना डाइजेस्ट के पीछे से, तुम्हारे ऑब्जेक्टिव्स तो क्लियर हो जाएंगे, ऑब्जेक्टिव्स तुम्हारे क्लियर हो जाएंगे टेक्स्ट बुक और डाइजेस्ट के। उसके अलावा जो ये है, ये इसको आप स्किप कर दो, इसको आप स्किप कर दो, मत पढ़ो इस चैप्टर को, मत पढ़ो, मैं कह रहा हूं साथ में मत पढ़ो। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि यार ये 8 क्वेश्चन, यही 8 क्वेश्चन मेरे board exams में आने वाले हैं, तो इसमें से तो मैं वही 5 पढ़ू ना जो मुझे पक्की तरह आते हैं। अब वही 5 को इतना, इतना पक्का कर लो, उन 5 चैप्टर्स को इतना पक्का कर लो कि उसमें से जो क्वेश्चन है ना आपसे कभी छूटे नहीं, आपसे कभी छूटे नहीं। आप सब करने जाओगे, सब नाव में पैर रखने जाओगे तो फिसल के गिर जाओगे। सिर्फ कुछ जो आपकी एक नाव है उस एक नाव में पैर रखोगे ना, उस एक नाव में भाई आपकी इजी चैप्टर और हार्ड चैप्टर की दो नाव है, दोनों नाव में पैर रखोगे तो आप गिर सकते हो। बट आप एक ही नाव है जो आपके चैप्टर्स आपने बना रखा है, एक माइंडसेट, एक नाव के अंदर चल रहे हो, भाई मुझे पता है ये इतने ही चैप्टर्स है, मुझे ये पढ़ना है और मुझे इन चैप्टर्स को रिवाइज करते रहना, करते रहना, करते रहना है। आपको रिवीजन टाइम भी इसमें बचेगा और कर सकते हो रिवीजन इसके साथ साथ। तो आप इस तरीके से आप अगर करोगे, इस स्मार्ट वर्क से पढ़ाई करोगे, आराम से आपके पूरे नंबर लाने से कोई नहीं सकता। आपको क्या लगता है टॉपर लोग हर, हर दिन क्या गिरा घिस घिस के पढ़ाई करते हैं, गधा मजदूरी करते हैं? नहीं यार, वो लोग इस तरीके से स्मार्ट वर्क करते हैं, स्मार्ट वर्क करके वो लोग पढ़ते हैं। अब देखो अभी हमने सेकंड चैप्टर निकाल दिया, अब बच्चा बोलेगा सर एक चैप्टर है कार्बन कार्बन, एक चैप्टर है कार्बन कार्बन, हिला देता मेरे ब्रेन का wire, carbon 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 नहीं अच्छा लगता मुझे यार, कार्बन एनएच कंपाउंड कौन पढ़े, हाइड्रोकार्बन के बारे में कौन पढ़े, उसके कंपाउंड्स के बारे में, फुलरिन वोलरिन यार मजा नहीं आता यार, मत पढ़ यार, तो कार्बन मत पढ़। इसमें से आता ही क्या, इसमें से एक चार मार्क का क्वेश्चन आता है और ऑब्जेक्टिव्स आते हैं दो, एक चार मार्क का क्वेश्चन और दो ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। देख छह मार्क का ही है, चार मार्क का एक क्वेश्चन आता है तो उसको स्किप कर दे। अगर हम इसको स्किप कर दें तो दो मार्क के ऑब्जेक्टिव्स तो हम लोग टेक्स्ट बुक में से करके जा सकते हैं, डाइजेस्ट में से करके जा सकते हैं, डाइजेस्ट में से करके जा सकते हैं। आपको आगे आने वाले वीडियोस में शायद प्रैक्टिस पेपर भी मिल सकते हैं, प्रैक्टिस पेपर भी मिल सकते हैं। तो अगर हमने फोर्थ चैप्टर को भी हटा दिया, हमने सेकेंड चैप्टर को भी हटा दिया, हमने बोला इसको मत पढ़ो, इसके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स कर लो, नहीं करोगे तो भी चलेगा, बट ऑब्जेक्टिव्स कर लोगे तो ज्यादा अच्छा है, आपके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। अब आप मेरे को देखो, अगर कोई बच्चा है, अगर कोई बच्चा है वो बोले सर मेरे तो पासिंग मार्क भी नहीं आ रहे, मेरे तो पासिंग मार्क भी नहीं आ रहे। मैं बोलता हूँ यार अस्सी मार्क का तेरा पेपर होता है, अस्सी मार्क का तेरा पेपर होता है, उसमें से तुमको चाहिए होते हैं सिर्फ छब्बीस मार्क्स, सिर्फ छब्बीस marks to get pass, to get pass. अब आप देखो अभी जो बच्चा है वो पढ़ना चाहता है, उसको तो तेरह में से हमने चार चैप्टर तो गायब कर दिए। अब आपको चाहिए कितने, छब्बीस मार्क्स। आप कर लो चैप्टर नंबर फाइव, अपना लाइफ प्रोसेस वाला चैप्टर आता है सबको, डाइजेस्टिव सिस्टम ये वो जो भी आपका कर लो। आप कर लो थर्ड चैप्टर, हायर वेटेज वाले चैप्टर आपके सामने पड़े। अगर कोई बच्चा है वो चाहता है यार सर हार्ड लग रहा है थर्ड चैप्टर, एक काम करता हूँ एनवायरनमेंट पढ़ लेता हूँ, रट्टा ही तो मारना है। अरे यार ठीक है यार, तू एनवायरनमेंट पढ़ ले, तू एनवायरनमेंट पढ़ ले, एनवायरनमेंट पढ़ ले, साथ साथ में अगर ट्वेल्व या इलेवन में से कोई एक चैप्टर कर लेगा, ट्वेल्व या इलेवन में से कोई एक चैप्टर कर लेगा, तू तो पास हो गया भाई, हम तो पास हो गए यार। ये आप देखो तो सही, आपने यहाँ पे किया ये दस मार्क के, आपके फोर्टीन मार्क्स हैं, आपको ट्वेंटी फोर मार्क्स हो गए, कोई और एक चैप्टर कर लिया आपको ट्वेंटी सिक्स मार्क्स थर्टी मार्क्स आ जाएंगे आराम से। पास होने के लिए तो बच्चों को पढ़ना ही नहीं है भाई, तीन चार गिने चुने चैप्टर है वो पढ़ के जाओगे तो आराम से पास हो जाओगे। पर हमें पास नहीं होना है, हमें अच्छे मार्क्स लाने, अच्छे मार्क्स लाने, कम समय में पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स लाने, तो हम स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे। ये स्ट्रेटेजी मैं आपको बता रहा हूं। देखो हमने क्या किया, या तेरह में से हमने चार चैप्टर गायब कर दिए भाई, हमने टू गायब कर दिया, हमने फोर गायब कर दिया, हमने सिक्स गायब कर दिया, हमने सेवन गायब कर दिया। ये चार चैप्टर हमने गायब कर दिया, हमने एट के भी खाली ऑब्जेक्टिव्स पढ़ने, मतलब उसके भी हमको क्वेश्चन आंसर्स नहीं पढ़ने, उसके भी हमको क्वेश्चन आंसर्स नहीं पढ़ने। मतलब आप समझ सकते हो कि आपके चार से पांच चैप्टर तो ऐसे ही निकल गए, इस तरीके से पढ़ाई करोगे, तेरह में से चार चैप्टर निकल गया, कितना खुश हो जाएगा बच्चा यार, उसे सिर्फ नौ चैप्टर पढ़ने, उसे बोर्ड एग्जाम के लिए सिर्फ नौ चैप्टर्स पढ़ने, आपके चार चैप्टर मैंने ऐसे ही गायब कर दिए, उन उसमें से भी आपको सिर्फ इनके ऑब्जेक्टिव्स पढ़ने पांच चैप्टर्स के, तो सिर्फ देख सकते हो इस तरीके से हमें पढ़ाई करनी, इस तरीके से हमें एक रैशनल प्रैक्टिकल थिंकिंग करनी है कि भाई अच्छा मुझे ये पढ़ना है, मुझे ये नहीं पढ़ना है। क्या नहीं पढ़ना ज्यादा जरूरी होता है क्या पढ़ने से, क्योंकि आपको पता है आपको क्या नहीं पढ़ना है, किस पे ध्यान नहीं देना है, जिस पे ध्यान देना है वो तो आप दे ही सकते हो। तो आगे की वीडियो एसएस के पेपर स्टाइल के साथ मिलते हैं। अब समझते हैं सोशल साइंस की गेम को या सोशल साइंस की पेपर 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 पैटर्न को कि यार gujarat board ने किस तरीके से उसका पेपर पैटर्न दिया और हमें क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है। सोशल साइंस की अगर हम देखें तो सेक्शन ए में हमारे 24 मार्क्स का सेक्शन ए आएगा, थोड़ा सा डिफरेंट सेक्शन ए आता है इसका, इसमें पांच पांच मार्क वाले क्वेश्चन, पांच मार्क मार्क के क्वेश्चन आते हैं अलग अलग करके, जैसे पांच मार्क का मैचिंग, पांच मार्क का ट्रू फॉल्स, पांच मार्क का फिलअप्स, पांच मार्क का एमसीक्यू और चार मार्क के वन मार्क क्वेश्चन, इस तरीके से बनाया जाए। बाकी सब में थोड़ा अलग है बट इसके ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ऑब्जेक्टिव भाई ऐसे ही आते हैं भाई, ऑब्जेक्टिव्स तो इसके 24 मार्क्स के ही आते हैं। अब देखो इसके बाद सेक्शन बी में 18 मार्क का आता है। अब बोर्ड ने बता दिया है कि कौन से कौन से चैप्टर से कौन सा कौन सा क्वेश्चन आएगा। या क्वेश्चन वन होगा, क्वेश्चन टू होगा फर्स्ट चैप्टर से होंगे, क्वेश्चन थ्री फोर होंगे सेकंड चैप्टर से होंगे, क्वेश्चन फाइव सिक्स होंगे तो वो लोग सिक्स चैप्टर से होंगे। इस तरीके से वो काम करता है। तो अब हम देख सकते हैं कि हमें कौन से चैप्टर हार्ड लगता है, कौन से चैप्टर इजी लगता है, तो हम उसे निकाल सकते हैं, हम उसे निकाल सकते हैं। अगर हम बात करें सबसे पहले जो चैप्टर सब बच्चों को हार्ड लगते हैं ना, वो होते हैं सिविक्स के चैप्टर, वो होते हैं सिविक्स के चैप्टर, हमारे हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, उसके बाद आते हैं सिविक्स के चैप्टर। सिविक्स के चैप्टर जो है ना हमारा दिमाग खा जाते हैं। मैं कहता हूं कि मैं आपको बताऊं किस तरीके से आप सिविक्स के इतने इतने चैप्टर्स को आप एलिमिनेट कर सकते हो। भाई इनको आप नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा। अब देखो कि हम लोग को लगता है यार तेईस चैप्टर है, मेरा दिमाग खराब हो जाएगा यार, मैं किस तरीके से पढ़ूंगा। बट अगर आप एक स्ट्रेटेजिकली देखो तो कुछ चैप्टर से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, कुछ चैप्टर से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। आप देखो तो 22 और 23 जो नए चैप्टर डाले गए आपके सेक्शन में, इसमें से तो सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, वो ट्रैफिक रूल्स और ये वो जो भी है, सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आते हैं इसमें से। इसके बाद देखो तो अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर अगर 14, ये चैप्टर नंबर 14 और 15 है, इसमें से भी ओनली ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आते हैं इनमें से। तो इनके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स ही पढ़ने हैं हमको, क्वेश्चन आंसर में क्यों पढ़े हम, क्वेश्चन आंसर क्यों पढ़े, इनके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स, हमको चैप्टर्स को अच्छी तरह रीड करके उनके ऑब्जेक्टिव्स हमें निकालने, हमें डाइजेस्ट से प्रैक्टिस करने ऑब्जेक्टिव्स को। आप देखो तो चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव के अंदर भी ओनली ऑन ऑब्जेक्टिव्स, चैप्टर सेवन में सॉरी ओनली ऑन ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। भाई चैप्टर सेवन में से भी हमें सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं। अब देखो तो हम इस तरीके से अगर जब पढ़ रहे हैं, इस तरीके से हम पढ़ रहे हैं, देखो तो यार अगर इलेवन चैप्टर है, जो इलेवन चैप्टर है उसमें से भी ओनली ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। भाई इलेवन चैप्टर में से ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, भाई सेवन चैप्टर में से ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, इन दोनों से ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, इन दोनों, तो ये जो हमारे जो कितने एक दो तीन चार भाई पांच और ये छह, ये छह चैप्टर के हमें सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ने हैं।
हमें क्वेश्चन आंसर इसके पढ़ने ही नहीं है, क्वेश्चन आंसर इसके पढ़ने ही नहीं है, तो हमें इन चैप्टर्स के सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ के जाना है। यहाँ से मेनली ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, इनके भाई दो ऑब्जेक्टिव्स होंगे, इनका भाई कितने देख लो, ये छह ऑब्जेक्टिव्स हो गए, ये चार ऑब्जेक्टिव्स हो गए भाई, यहाँ के तीन ऑब्जेक्टिव्स हो गए। अब देखो तो ये ऑब्जेक्टिव्स हमको इसमें से पढ़ने, इन चैप्टर्स में से ऑब्जेक्टिव्स पढ़ने ज्यादातर। बाकी अब देखो अगर हम देखें सेक्शन बी के अंदर हमें तेरह में से सिर्फ नौ अटेम्प्ट करने हैं, हमें चार क्वेश्चन को एलिमिनेट करना है। तो कौन से चार चैप्टर या कौन से चार क्वेश्चन है जो हम नहीं कर सकते? अगर हम बात करें तो नाइन चैप्टर बच्चों को बहुत ही ज्यादा हार्ड लगता है, नाइन चैप्टर बहुत ही ज्यादा ज्योग्राफी का हार्ड लगता है। अगर देखें तो थर्टीन चैप्टर जो है वो भी बच्चों को हार्ड लगता है। आप देखो थर्टीन चैप्टर को आप एलिमिनेट कर सकते हो, पर अगर आप देखो, अगर आप नाइन को कर लेते हो, अगर आप नाइन को कर लेते हो, नाइन चैप्टर आप कहते हो कि चलो सर मैं ये वाला चैप्टर कर लूंगा, ये मुझे आ जाएगा, तो आप है ना थर्टीन और ट्वेंटी को एलिमिनेट कर दो, थर्टीन और ट्वेंटी को एलिमिनेट कर दो। अगर आप थर्टीन और ट्वेंटी को अगर आप एलिमिनेट कर देते हो, थर्टीन और ट्वेंटी को अगर आप एलिमिनेट कर देते हो, तो थर्टीन और ट्वेंटी को अगर आप एलिमिनेट कर दो, आपके चार क्वेश्चन ऑटोमेटिक साइड हो गए। अब देखो हमने थर्टीन चैप्टर कौन सा है हमारा, भाई थर्टीन चैप्टर है ये, और हमारा कौन सा है दूसरा ट्वेंटी चैप्टर, भाई ट्वेंटी चैप्टर है ये, आपने इसको एलिमिनेट कर दिया। भाई ट्वेंटी चैप्टर है ना यार सिविक्स का है, भाई मुझे नहीं पढ़ने, लॉज वॉज क्या होता है यार, मेरा दिमाग नहीं चलता। मैंने बोला चल ठीक है यार इसको हटा दे, इसको तू हटा दे, थर्टीन को भी तू हटा दे, थर्टीन को भी भाई हटा दो यार, थर्टीन को भी आपने हटा दिया, आपने ट्वेंटी को भी हटा दिया, तो आपके बच्चे नौ क्वेश्चन, आपके नौ चैप्टर में से कितने चैप्टर हुए भाई, एक दो तीन चार और पांच। आपको सिर्फ पांच चैप्टर पढ़ने सेक्शन बी के लिए, सेक्शन बी के लिए आपको सिर्फ पांच चैप्टर पढ़ने। अगर हम बात करें कि इसके दूसरे कहां पर आते हैं ये चैप्टर्स, अगर देखें सेक्शन सी के अंदर, सेक्शन सी में अगर अठारह मार्क का पूछा जाता है, उसमें से हमें सिर्फ छह अटेम्प्ट करने होते हैं, नौ क्वेश्चन दिए जाते हैं, नौ में से कोई भी छह, ऐसा नहीं कि आपको बोला कि भाई ये छह ही करो या इनमें से ही छह करो, आपको इन नौ में से कोई भी आप ये छह, इन नौ में से कोई भी छह कर सकते हो, इन नौ में से आप कोई भी छह कर सकते हो। अगर हटाने को अगर देखें तो हमको सिविक्स, सिविक्स जो पार्ट है ना थोड़ा हार्ड लगता है, सिविक्स पार्ट, इसका जो 18 चैप्टर है थोड़ा लेंथी चैप्टर है, अगर आप चाहो तो 18 चैप्टर को आप हटा सकते हो, 18, 18 चैप्टर को आप हटा सकते हो, क्योंकि हमें तीन क्वेश्चन हटाने, हमें तीन क्वेश्चन हटाने। आप देखो यहाँ पे जो हमारी जो स्टार्टिंग के चैप्टर्स है ना हिस्ट्री के, वो थोड़े इजी होते हैं, बट जैसे जैसे हम सिविक्स की तरफ बढ़ते हैं ना, ये थोड़े लेंथी, ये थोड़े कह सकते हैं कि थोड़े ना हार्ड चैप्टर्स हो जाते हैं। भाई इन चैप्टर्स को समझना, इन चैप्टर्स के को लर्न करना, इन चैप्टर्स को रट्टा मारना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इन चैप्टर्स को अगर आप एलिमिनेट करना चाहते हो, बच्चों को बहुत हार्ड लगते हो, आप इनको एलिमिनेट कर सकते हो। बट अगर ऑन the spot आपको हिस्ट्री हार्ड लगती है और आपको सिविक्स इजी लगता है, तो एक काम करो यार, आप सिविक्स पढ़ लो और हिस्ट्री के चैप्टर्स को उसके बैलेंस में एलिमिनेट करो। या आप देखो यार यहाँ पर ये पूछा जा रहा है तो मुझे चार हटाने, तो मैं चार हटाऊंगा, बट आप देखना कि इसके जो चार आप हटा रहे हो वो इन दोनों सेक्शन में तो अवेलेबल है कि नहीं है, है कि नहीं है। अब हमने देखो इसके ऑब्जेक्टिव्स, इन चैप्टर ऑब्जेक्टिव्स वाले चैप्टर देखिए, हमने इस चैप्टर को हटा दिया, थर्टीन को कंप्लीटली हटा दिया, एटीन को, ट्वेंटी को हमने हटा दिया। देखिए अगर हमारा जो नाइनटीन चैप्टर है, 19 चैप्टर जो उसको भी हम हटा सकते हैं, क्यों? क्योंकि वो भी हमें थोड़ा हार्ड लगता है। तो आप देखो 19, क्योंकि 4 मार्क का आता है यार, 3 मार्क का यहाँ से आएगा, 1 मार्क का ऑब्जेक्टिव आएगा। इसके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स पढ़ के जाओ। ये जो हटा रहे हो ना चैप्टर्स, इन सारे हटाए हुए चैप्टर्स के सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स तो आपको पढ़ने ही है, क्योंकि कहीं ना कहीं से उसके ऑब्जेक्टिव्स आएंगे। अगर देखो तो इस चैप्टर के तो ऑब्जेक्टिव्स आएंगे ही नहीं, इस चैप्टर के तो ऑब्जेक्टिव्स आएंगे ही नहीं। हाँ, इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव्स नहीं आएंगे। आप देखो तो 16 और 17 में से भी ऑब्जेक्टिव्स नहीं आएंगे, क्योंकि यहाँ पे 3 मार्क का ये पूछा जा रहा है, तो 3 मार्क का तो आपका एक क्वेश्चन आ ही जा रहा है, 3 मार्क का तो आपका एक क्वेश्चन आ ही जा रहा है। अब देखो इसमें से ऑब्जेक्टिव्स नहीं आएंगे, मतलब आपको क्वेश्चन आंसर ज्यादा पढ़ने, क्वेश्चन आंसर इसके पढ़ने। अगर हम चाहें तो हम चाहें तो हम 19 चैप्टर को हमने एलिमिनेट कर दिया, तो हमारे पास फिर भी जो हमारे 6 क्वेश्चन है वो बच रहे हैं, और ये 6 के 6 क्वेश्चन हम इजीली अटेम्प्ट हम कर सकते हैं, हम इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर सेक्शन डी की तरफ सेम टू सेम तरीके से सेक्शन डी की तरफ अगर बढ़े तो सेक्शन डी आता है 20 मार्क्स का। 20 मार्क्स में से जो 47 क्वेश्चन नंबर 254 में से हमारे 8 में से हमें सिर्फ चार क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, 8 में से सिर्फ और सिर्फ 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। भाई आप देखो 5 क्वेश्चन सिर्फ अटेम्प्ट करने, 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, तो आप देखो अब इसमें तो इतने सारे क्वेश्चन है। अब इसमें से तो एक मैप है जो कंपलसरी होता है, उसको हम लोग छोड़ नहीं सकते, वो कंपलसरी होता है। अगर वो कंपलसरी होता है तो कंपलसरी में भी हमको पता है कौन से कौन से चैप्टर से मैप आता है। आपको इन्हीं चैप्टर्स के मैप प्रैक्टिस करना है, इन्हीं चैप्टर्स के अंदर जो मैप आता है वही प्रैक्टिस करना है। इन चैप्टर्स के अंदर मैप दिए हुए टेक्स्ट बुक के अंदर, वहीं से तो कुछ ना कुछ पूछा जाएगा, वहीं से कुछ ना कुछ पूछा जाएगा। देखो यार 8 9 10 11 12 13 14, 8 से लेके 14 तक जितने भी चैप्टर हैं इन सबके मैप एक बार देख जाना टेक्स्ट बुक में से या डाइजेस्ट में से, या इनकी मैप्स की प्रैक्टिस कर लेना थोड़ी सी। इसमें से ही आएगा मैप, और कहीं से नहीं आएगा, इसमें से ही आएगा। आएगा तो इसमें से ही। कितने चैप्टर भाई? 1 2 3 4 5 6 7 चैप्टर, इन 7 चैप्टर में से ही आएगा, इन 7 चैप्टर में से आपका मैप आएगा। देखो तो अगर, अगर और एक कौन सा चैप्टर है यार, मुझे बचा 17 सर ये भी है सिविक्स का चैप्टर, ये मेरा दिमाग खा जाता है, इसके मुझे नहीं पढ़ना है, तो यार यार मत पढ़, मत पढ़ 17 चैप्टर। 17 चैप्टर को भी तू एलिमिनेट कर सकता है, 17 चैप्टर को भी तू एलिमिनेट कर सकता है। अब अगर आप देखो, अगर आप देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो हमने कितने चैप्टर एलिमिनेट किए भाई? दो, एक चैप्टर एलिमिनेट किया है भाई, हमने 2 क्वेश्चन एलिमिनेट किए, हमें तो 5 करने, हमें 3 नहीं करने, हमें 3 नहीं करने। अगर आप चाहो, अगर आप चाहो, अगर आप चाहो, चाहो तो एक और चैप्टर एलिमिनेट कर सकते हो, एक और चैप्टर एलिमिनेट कर सकते हो। कौन सा? चैप्टर नंबर 21, क्योंकि इसमें से आता ही एक क्वेश्चन है 4 मार्क का, आता ही एक क्वेश्चन है 4 मार्क का। ये 4 मार्क का क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन आता है, अगर आप इसको एलिमिनेट कर देते हो तो क्या आपके पास 5 क्वेश्चन बच जाएंगे, 1 2 3 4 और ये 5 मैप, हमारा पांचवा मैप। मैप तो आपको मैंने बता दिया भाई यहीं से आ रहा है, तो मैप कर लेना, क्योंकि मैप करना इजी होता है और कंपलसरी है मैप तो करना कंपलसरी, तो हमें तो ये करना ही पड़ेगा, इसको तो हम हटा नहीं सकते। तो मैप को आप कर लो, मैं बता रहा हूँ इन चैप्टर्स में से आता है, इन चैप्टर्स में से मैप कर लो, ज्योग्राफी के चैप्टर्स में से, ज्योग्राफी के इन चैप्टर में से मैप कर लो। बात करें दूसरे चैप्टर्स की, तो अगर आप कहो कि इसमें से फिफ्थ चैप्टर जो है सर ये कैसा चैप्टर है, अरे यार आप देखो फिफ्थ चैप्टर वो अर्थशास्त्र, हिस्ट्री ऑफ मैथमेटिक्स और ये सब जो आते हैं वहीं से तो पूछा जाता है। उसमें तो गिनती के हैं ही कुछ बड़े बड़े टॉपिक्स, वही तो बड़े बड़े टॉपिक्स को आप अच्छी तरह पढ़ लोगे, पढ़ना भी हमारे लिए ईजी है वो टॉपिक्स, क्योंकि हमें पता है हमारे साइंस से रिलेटेड वो टॉपिक्स है थोड़े से, थोड़े से इजी वे में दिए गए हिस्ट्री के टॉपिक्स जो है, उन टॉपिक्स को आप पढ़ लो। अर्थशास्त्र ये जो भी हमारे टॉपिक्स हैं उन सारे टॉपिक्स को आप पढ़ लो एक बार। तो फिफ्थ चैप्टर के तो आपके जो दो क्वेश्चन है ना वो आराम से निकल सकते हैं, वो आराम से निकल सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे जो सारे के सारे चैप्टर सब इस तरीके से ही बनाए गए। भाई जो चैप्टर्स इजी है उसमें से पूछा जा रहा है वो आपको करने हैं। बस जो चैप्टर जिसमें से जैसे ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, जैसे 22 और 23 है, इनमें से ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, 14 15 में से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, भाई 11 में से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, 7 में से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स और कुछ आ ही नहीं रहा है, तो उसको क्वेश्चन आंसर मत पढ़ो। अब आपने कितने चैप्टर्स को एलिमिनेट कर दिया, हमने क्वेश्चन नंबर चैप्टर नंबर 21, मतलब 17 से लेकर 21, ये कितने 1 2 3 4 5 चैप्टर्स आपके गायब, 6 चैप्टर्स आपके गायब, 7 चैप्टर अगर अच्छा हो तो 9 चैप्टर को भी आप हटा सकते हो, 9 चैप्टर को भी आप हटा सकते हो, 9 चैप्टर यहाँ पर है। अगर 9 आप नहीं कर रहे हो, अगर आप 9 नहीं कर रहे हो तो उसके अलावा आपको या तो कोई और दूसरा चैप्टर करना पड़ेगा। भाई 13 और 6 20 में से अगर आपको कोई एक चैप्टर करना पड़ेगा तो आप 9 मत करो, आप 9 मत करो। आप देखो यहाँ पे हमारे 4 क्वेश्चन हट जा रहे हैं। 9 अगर आपको लग रहा है भैया मेरे लिए 9 है ना हार्ड है, मेरे लिए 9 हार्ड है, तो 9 को कर लो, उसकी जगह पे दूसरे चैप्टर आप भाई स्किप कर दो। भाई अगर आप 9 कर रहे हो, अगर आप 9 कर रहे हो, अगर आप 9 को स्किप कर रहे हो तो स्किप करने के अलावा आप 13 पढ़ लो या 20 पढ़ लो, 13 पढ़ लो या 20 पढ़ लो, या आप अगर आप 9 कर रहे हो तो 9 कर लो और 12 को स्किप, 12 को तो नहीं कर सकते हम, किसको स्किप कर सकते हैं? हाँ अगर 9 करेंगे तो हमको एक चैप्टर करना पड़ेगा, 9 में से एक चैप्टर करना पड़ेगा, 13 20 में से एक करना पड़ेगा, तब जाके हम 9 को स्किप कर पाएंगे, तब जाके हम 9 को स्किप कर पाएंगे। तो इस तरीके से हमें पढ़ना है, इस तरीके से हमें इन सब चीजों को हमें देखना है। अब आप समझ सकते हो कि एसएस को आपको किस तरीके से फोड़ना है। भाई हमने इतने चैप्टर्स देख लिए जिसमें से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आएंगे, हमने इतने चैप्टर्स देख लिए जिन्हें हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, जिन्हें हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, उसके अलावा भी हम पढ़ सकते हैं। तो ऑलमोस्ट आपके, ऑलमोस्ट आपके जो चैप्टर्स है ना वो हट गए, हट गए। भाई ऑब्जेक्टिव में से कितने भाई, 1 2 ये 4 5 और 6 चैप्टर ऑब्जेक्टिव आपके हट गए, 6 चैप्टर आपके ऑब्जेक्टिव हट गए। भाई यहाँ पर एक 1 2 3 4 5, इन 6 चैप्टर खाली ऑब्जेक्टिव्स करने, ये जो 5 है, ये 5 और ये 6, ये 6 चैप्टर जो है उन छह, 6 चैप्टर में से आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, इनको हटा देना है, इनको हटा देना है, इनको स्किप कर देना है। खाली ऑब्जेक्टिव्स आप करके जाओ, करना चाहो तो कर लो, किसी के से तो ऑब्जेक्टिव्स बिल्कुल नहीं आएंगे, उनको ऑब्जेक्टिव्स करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको बता दिया जिसके जिसके नहीं आएंगे। तो आप इस तरीके से अगर आप पढ़ते हो ना, इस तरीके से अगर आप पढ़ते हो, इस तरीके से स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हो ना, तो आप आराम से एसएस का पेपर फुल मार्क्स के साथ फोड़ सकते हो। 80 में से 80 आप इस चैप्टर, इस एसएस के सब्जेक्ट के अंदर ला सकते हो। तो इसी तरीके से एक स्मार्ट वर्क की तरह आपको पढ़ना है। Thank you so much.